नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, UP NHM फाइनल जिला आवंटन लिस्ट जारी, यूपी एनएचएम CCHN जिलेवार पीडीएफ लिस्ट जारी हो गई है दोस्तों। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नोटिस पब्लिश है। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों, यह कौन सा जो है पीडीएफ जारी हुआ है और कौन सा जिलेवार यह जिला आवंटन लिस्ट फाइनली जारी हो गई है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे क्या कराने हैं, वह सब मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों, आप लोग जो है चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिएगा, स्किप एकदम ना करिएगा। चलिए हम लिस्ट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं state programme management unit national health mission Uttar Pradesh, from mission director national health mission Uttar Pradesh, all chief medical officer, मतलब सभी डिस्ट्रिक्ट के जो है यह बताए गए हैं कि all chief medical officer district health society Uttar Pradesh. यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक तारीख को यह नोटिस आई थी और थोड़ा देर शाम को आई है नोटिस दोस्तों, जिससे मैं आप लोग को अपडेट जो है नहीं दे पाया क्योंकि बहुत ज़्यादा समय भी नहीं था। हमने कहा कि आपको जो है आज की डेट में देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, subject regarding final district allocation of 107 C H O C C H N training candidate for community health officer C H O position. Sir madam, it is to inform that 107 C C H N training have successfully passed the second attempt of term end exam of November 2022 March 2023 batch of CCHN course conducted by KGMU. The final posting district of these candidate is as per table given below. इसका मतलब दोस्तों आप लोग ये समझिएगा कि 107 जो अभ्यर्थी हैं वह सेकंड अटेम्प्ट में जो CCHN course का ट्रेनिंग था वो पास कर लिए हैं, उनकी लिस्ट आ गई है। अब लिस्ट के अनुसार यह उसी ज़िले में जाकर सीएमओ ऑफिस पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे और उनकी ज्वाइनिंग कहां पर होगी दोस्तों वह भी जो है सब कुछ इसमें दिया गया है। यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, नवंबर 2022 और दो, मार्च 2023 का ये सेकंड अटेम्प्ट का जो है आ गया है। सबसे पहले ऊपर देख सकते हैं पवन त्यागी जी हैं। जितने भी अभ्यर्थियों को का हुआ है इसमें दोस्तों सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई हो। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, पवन त्यागी जी को ये प्रोग्राम स्टडी सेंटर जो मिला है डिस्ट्रिक्ट वोमेन हॉस्पिटल आगरा, यह ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से रहें। और संत कबीर नगर फाइनल पोस्टिंग इनकी जो है संत कबीर नगर में है।
जो प्रोग्राम स्टडी सेंटर है दोस्तों, यह अब जो है आगरा में, आगरा में जो है स्टडी करेंगे, उसके बाद संत कबीर नगर में इनकी पोस्टिंग हो जाएगी। उसके बाद राकेश पाल हैं, इनका जो है देखिए दोस्तों district combined hospital Ambedkar Nagar है और इनको बहराइच मिला हुआ है। तो ऐसे ही दोस्तों ये सी एच ओ की है, ऐसे ही एन एम का, स्टाफ नर्स का, फार्मासिस्ट का, लैब टेक्नीशियन का भी जो है, ऐसे ही आप लोग को डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट लिस्ट आपको देखने को मिलेगी। बहुत से अभ्यर्थी हैं दोस्तों, लगभग 107 अभ्यर्थियों की यह लिस्ट आई हुई है, यहाँ से देख सकते हैं, पूरा इसमें दिया गया है। अभ्यर्थी अपना नाम जरूर देखें और देखने के बाद दोस्तों जो यह आपका स्टडी सेंटर है वहाँ पर जाएं। वहाँ पर जाने के बाद अपने फिर उसके बाद जो है आप ज्वाइनिंग स्थल पर पहुँचेंगे। ये पूरा दिया गया है दोस्तों, यहाँ से देख सकते हैं। एनएचएम की तरफ से इसी हिसाब से लिस्ट आती है, जितनी भी लिस्टें रहती है दोस्तों वह ज़िलेवार ऐसे ही रहती हैं। फिर उसके बाद वहाँ पर जाने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं। पहले क्या होता था दोस्तों, यह लिस्ट जो आती थी लखनऊ में ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाते थे, फिर उसके बाद जो है ये आपका ज़िलेवार फाइनल लिस्ट आती थी, वो ज्वाइनिंग की लिस्ट आती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं सी एच ओ का है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर इसमें दिया गया 107 अभ्यर्थी हैं। लास्ट में यहाँ पर देखिएगा कितना मतलब इनको कितने रुपए इनको मिलेंगे, मतलब पे स्केल क्या है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं aforementioned candidate after being posted as C H O will be entitled to get बीस हज़ार पाँच सौ रुपये इनका है दोस्तों पर मंथ मिलेंगे। होनरिया एंड मैक्सिमम रुपीज़ पंद्रह हज़ार per month as performance based incentive per N H M norms. मतलब बीस हज़ार बीस, मतलब बीस हज़ार पाँच सौ रुपये तो इनका बना ही बना है, लेकिन जो ये काम करेंगे इनके परफॉर्मेंस के ऊपर पंद्रह हज़ार रुपये इनको मिलेंगे, यानी पैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये इनका जो है रहेगा। और यहाँ पर साफ-साफ दिया गया है the P B I and honorarium shall be payable from the date of joining as C H O concerned district. मतलब जिस डिस्ट्रिक्ट में आप ज्वाइन करेंगे, अभी तो आपका यह सी सी एच एन ट्रेनिंग का आया है, जिस डेट से आप ज्वाइन कर देंगे उस डेट से ही आपका फिर आपका यह सैलरी बनना शुरू हो जाएगा। In this regard it belong directed inform efforts pass candidate of your district from your level to complete joining formalities on or before date बीस बारह दो हज़ार तेईस For final posting as C H O and fill security bond surety bond as service agreement and respective candidate after last date of joining the candidate to join as C H O shall stand cancel. अगर लास्ट डेट के बाद आप ज्वाइन करते हैं तो यह कैंसिल कर दिया जाएगा और आपको श्योरिटी बांड दोस्तों भरना पड़ेगा। श्योरिटी बांड लगभग ढाई लाख का नियर अबाउट का होता है इसमें। और इसके बाद यहाँ पर दिया गया है it is to inform that community health officer as an non transferable post, hence the aforesaid contractual staff can not be transferred to any other district. मतलब आपका जिस ज़िले में हो जाएगा उसके बाद आपका किसी ज़िले में ट्रांसफ़र नहीं होगा, ये भी इसमें कहा गया है। म्यूचुअल ट्रांसफ़र हो जाएगा, फिर जब कभी ट्रांसफ़र आता है एनएचएम की तरफ से तो ट्रांसफ़र होगा, लेकिन अभी अगर आप ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं तो ट्रांसफ़र आपका अभी नहीं होगा। इसका कहने का मतलब, इसमें यह कहने का मतलब है, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, मिशन डायरेक्टर मैम का साइन भी है, डॉक्टर पिंकी जोवेल, इसमें पिंकी जोवेल मैम हैं। तो यह दोस्तों आपका पूरा इसमें दिया गया है कैसे क्या है। तो आप लोग इसको बहुत ध्यान से देखें। जो 107 अभ्यर्थी फाइनली सेलेक्ट हुए हैं अपने स्टडी सेंटर पर वहाँ पर पहुँचें। पहुँचने के बाद जो है फिर अपने जो है डॉक्यूमेंट वेरीफाई वगैरह जो होते हैं वो सब करवाएं, सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर जाएं। फाइनल पोस्टिंग डिस्ट्रिक्ट भी सब कुछ आ गई है, किस कैटेगरी पे सिलेक्शन उनका हुआ है, प्रोग्राम स्टडी सेंटर भी दिया गया है और एनएचएम एप्लीकेशन नंबर भी दिया गया है। देखिए दोस्तों, इन लोगों का जो है ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ था सीएचओ के लिए, आप लोगों ने देखा ही होगा। ये पचपन सौ जो पोस्ट रही दोस्तों, उस उसकी मैं बात कर रहा हूँ। पचपन सौ पोस्ट अब जाके कंप्लीट होने के कगार पे है। तो इसलिए जो सत्रह हज़ार प्लस पोस्ट है दोस्तों, वो भी अब कंप्लीट ही जल्दी ही हो जाएगी, क्योंकि उसमें अब कुछ रह नहीं गया है। जल्द ही आप लोग को भी जिला अलॉटमेंट लिस्ट, पीडीएफ लिस्ट देखने को मिलेगी। आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए। कोई भी अगर जानकारी आपको स्पेशल लेनी है तो टेलीग्राम चैनल पर आप कमेंट करके ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैं सभी कमेंट, सभी के कमेंट का तो जवाब नहीं दे पाता हूँ, लेकिन हाँ ये है कि जो कमेंट मतलब रिप्लाई के लायक रहता है मैं ज़रूर उसको रिप्लाई देता हूँ। और अगर कोई भी दिक्कत परेशानी है तो मैं वीडियो के माध्यम से आप लोग को ज़रूर अवगत करा दूँगा। लेकिन आप लोग अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एकदम तैयार हो जाइए, कभी भी आप लोग को नोटिस देखने को मिल जाएगी। स्टाफ नर्स का रिजल्ट आने ही वाला है, उन, उन उसकी भी सारी प्रक्रिया पूरी हो गई है।
बस केवल दोस्तों जो कहते नहीं हैं कि किसी कारण बस रुका हो, किसी कारण का मतलब यह है कि एनएचएम में और भी काम है, कुछ पेंडिंग का काम पड़े हैं, उसके कारण रुका हुआ है। और हर ज़िले के सीएमओ सर को आगाह भी कर दिया गया है कि आप लोगों के पास जल्द ही यह सब लिस्ट जाएगी, आप अपनी तैयारी कर लीजिए। जैसे यहाँ पे यह दिया गया है दोस्तों, देखिए ऐसे ही नोटिस आपकी लिस्ट अनुसार आपको भी ऐसे ही नोटिस देखने को मिलेगी। यहाँ पर साफ-साफ ये लिखा रहेगा to all chief medical officer CMO district health society Uttar Pradesh. एक एक ज़िले का नोटिस नहीं आएगा दोस्तों, ऐसे ही एक नोटिस आएगा, उसमें सभी अभ्यर्थियों का रहेगा, जितने शॉर्ट लिस्ट हुए हैं उनका रहेगा, और ऐसे ही ऑल चीफ मेडिकल ऑफिसर लिख दिया जाएगा। इसके पहले अलग-अलग नोटिस आया करती थी दोस्तों, जो इसके पहले एनएम की भर्ती हुई थी, फार्मासिस्ट की भर्ती तो हुई ही नहीं है। ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि 490 पोस्ट पर हो रही है। और स्टाफ नर्स की भर्ती आया आती रहती है, 2300 पोस्ट एक बार आई थी, 2700 पोस्ट आई थी एक बार, 4500 पोस्ट आई थी दोस्तों, 4700 पोस्ट, मतलब आती रहती है। और जिन अभ्यर्थियों को कोई दिक्कत परेशानी हो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित, वो एक कमेंट के माध्यम से <coughs> जरूर पूछ सकते हैं दोस्तों। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, यह सी एच ओ पोस्ट के लिए रही दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।